जारकन राज मध्यामिक सिक्षक संग जिलाकारिकार्णी के अंतरिम समिती का पुनरगठन को लेकर रविवार को सरजेसी बोसबाली का उच्विद्याले में बैठा की गई यहां इस कायरक्रम की अध्यक सार परवेक्षन संग के वरिये सम्यू जोग देवेंदर प्रशाद सिंग ने की इस पुनरगठन कायरक्रम विशेस रूप से अमंतरित पुरुप्रधाना ध्यापक शुसिल कुमार ने कहा की मध्यामिक सिक्षकों का स्तेतु आज खत्रे में है सभी को एक जीट होकर इसके लिए लड़ने की अविशक्ता होगी नहीं तो सरकार की मीती और दूसरे संगों के क्रिया कलाब का वित्रित प्रभाव आपके सीहत पर पढ़ने वाला है यहां नवदीरवाचित अध्यक्स चंद्रमनी प्रशाद इस परस्ट कहा कि वर्तमान परिद्रिश में सिक्षकों को च्छात्राओं से च्छात्रों से और विद्याले के प्रश्वासर से ताल मेल करते वे एक बहतर महौल देकर सिक्षक हित और च्छात्र हित पर हमें कारि अनेथा सरकार की मीती मध्यामिक, सिक्षकों के अधिकार और स्वभिमान को बरबात करने पर तुली हुई है संच्वालन करते वे मुन्ना कोश्वाह, मनोच, रजक, वक्तर, अंसारी ने भी कायरकम को संभोधित किया यहां जिले के विबिन पद पर सभी प्रखंडों से जिला प्रतिनीधी के रूप में दो-दो साथियों का चैन करते वे उन्हें प्रखंड के संग को मजबूती प्रदान करने के जिमिदारी दी गई गिरेडी प्रखंड से राज्यस कुमार सिंग और विवेक कुमार चयाने थुए इसी तरह आने प्रखंडों से भी प्रतिनीधियों का चयान सरसम्मती से किया गया जारखंड राज्य मादिमिक सिक्चक संग जिलाई काई गिरेडी की जिला कारिशकार्णी के अंतरीम कमीटी का आज गठन होना है इस हेतु जिले के जिविन प्रखंडों के हमारे मादिमिक विद्याले के सिक्चक सिक्ची काई मौजूद हुए वड़ी बात ये है कि जारखण राय जमादी सिक्षक संग जारखण अलग होने के साथ ही सिक्षक में लगातार शंगर्सरत रहा है और आगे भी इस रास्ते पर चलने के लिए संग को मजगूती देने के लिए यह कमिटी गठित की जा रही है इसमें सभी प्रखंडों के हमारे सम्माने साथियों का जिला कमिटी क्रारचारनी का गठन होना है परीब सेक्डों साथी यहां मुझूद है मुख्योद्देश सिक्चक हित के शाथ साथ गिरीडी जीले में सेक्षनिक दिकास कैसे वढ़े छात्र छात्राओं का हित कैसे हो इनी मुद्दों पर विचार किया जा रहा है और पूरा उमीद है कि राज्यमाद्री सिक्चक संग अपने उद्यश्य की कुंती के लिए सिक्चक सिक्चिकाओं के अधिकारों के रक्षा के साथ साथ छात्र छात्राओं के अधिकारों के प्रतिश जागरूख है और रहेगा और गिरिटी का सेक्षिनिक विकास अस्तर कैसे बढ़े इस पर कारिसिल रहेगा